Hello friends, welcome to Surti designer. Friends, आज के इस वीडियो में हम बहुत ही designer blouse बनाने वाले हैं और इसे हम लॉन्ग स्लीव्स में बनाएंगे और डीप नेक के अकॉर्डिंग बनाएंगे। तो अभी तक आपने मेरे दूसरे चैनल Surti Arts 2.0 को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ Subscribe कर लीजिएगा। तो यहाँ पर लाइनिंग हमने ली है 80 सेंटीमीटर और मेन Fabric लिया है 1 मीटर। तो इसकी जो कटिंग है वो पहले हम लाइनिंग पर करेंगे। तो सबसे पहले हमें आप इसकी लेंथ ले लेनी है साढ़े चौदह इंच और वन इंच प्लस करना है तो साढ़े पंद्रह इंच लिया है। यहाँ पर शोल्डर लेना है साढ़े पाँच इंच और आर्म होल लेना है छः इंच। इसे हम थर्टी फाइव साइज़ का बना रहे हैं तो थर्टी सिक्स साइज़ के अकॉर्डिंग हमें मेज़रमेंट लेना है। चेस्ट का चौथा भाग आए, ढाई इंच प्लस कर लेना है मार्जिन के लिए। यहाँ पर वेस्ट का चौथा भाग लेना है। तो जो इसकी बेस्ट है ना वो है यहाँ पर 28 इंच की, तो हम यहाँ पर 7 इंच पे मार्किंग करेंगे। 2 इंच हमने टक्स के लिए लिया है और 2.5 इंच मार्जिन के लिए। साइड से लाइन को ड्रॉ कर लेना है। 1 इंच से आर्महोल के साइड पर गोलाई देनी है। तो ये हमने फ्रंट पार्ट की मार्किंग की और अब हम बैक पार्ट की मार्किंग करेंगे। तो जो इसके आई हुक है वो हम बैक में रखेंगे। तो यहाँ पर हमें पहले एक मार्किंग कर लेनी है Fabric को सीधा करने के लिए, और जब दूसरी मार्किंग करेंगे वो मार्किंग करेंगे हम हाफ इंच की आई हुक की पट्टी के लिए। तो यहाँ पर हमने इस तरीके से मार्किंग कर ली है आई हुक की पट्टी की। शोल्डर ले लेना है 5.5 इंच, आर्म होल लेना है 6 इंच। चेस्ट का चौथा भाग आएगा यहाँ, यहाँ पे प्लस कर लेना है हमें मार्जिन का, और यहाँ पर इसकी जो टोटल लेंथ है वो हम साढ़े पंद्रह इंच की रखेंगे। यहाँ पर हमें चेस्ट का चौथा भाग लेना है, 2 इंच मार्जिन का, 1 इंच बैक टक्स के लिए लेना है। साइड से हम लाइन को ड्रॉ करेंगे। 1 इंच से आर्महोल के साइड पर गोलाई देनी है। तो ये हमारा बैक पार्ट है और ये हमारा फ्रंट पार्ट है। दोनों पार्ट को हमें कट कर लेना है।
अब यहाँ पर हमें प्रिंसेस कट की मार्किंग करनी है। तो नीचे के साइड से हम मार्किंग करेंगे साढ़े तीन इंच पर। टक्स पॉइंट जो है वो आएगा हमारा दस इंच पर। लाइन को ड्रॉ करना है। प्रिंसेस कट का शेप देना है। टक्स की जो विड्थ है वो हम टू इंच की रखेंगे और यहाँ पर शेप देना है। इसे हम कट करेंगे। तो Lining Fabric पर हमने इसे कट कर लिया। स्लीव्स कट करने के लिए बैक आर्म होल को मेज़र करना है। तो हाफ इंच शोल्डर को स्टिच करने के लिए छोड़ दिया। बाकी जो आर्म होल है उसे हम मेज़र करेंगे। तो ये आ रहा है साढ़े नौ इंच। तो अब हम मैन Fabric पर कट करेंगे क्योंकि लाइनिंग पर हमें स्लीव्स को कट नहीं करना है, डायरेक्ट हम मैन Fabric पर कट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये जो Fabric है ना उसमें एक साइड ज़्यादा बॉर्डर दी हुई है, तो वो स्लीव्स के लिए दी हुई है, तो हम उसे स्लीव्स में करेंगे। ये देखिए यहाँ पर तो स्लीव्स की जो टोटल लेंथ है वो हमें बाईस इंच की रखनी है और वन इंच हम इसमें प्लस करेंगे मार्जिन का, तो तेईस इंच ले लेना है। तेईस इंच पर मार्किंग की हमने। यहाँ पर स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है। लाइन को ड्रॉ किया। अब इतने वाले, इतने Fabric में हमें फ्रंट और बैक दोनों को कट करना है। तो देखिए यहाँ पर ये हमने इसको रखा फ्रंट और बैक को, साइड का जो प्रिंसेस कट वाला पार्ट है वो यहाँ पर नहीं निकल पा रहा है, पर हमें यहाँ पर स्लीव्स जो है वो लॉन्ग ही बनानी है। तो फिर हम क्या करें, तो देखिए यहाँ पर हम एक चीज़ कर सकते हैं कि ये छोटा हो रहा है, यानी कि इसमें बन नहीं रहा है, तो हम यहाँ पर इसको थ्री पीस में बना सकते हैं फ्रंट वाले पार्ट को बेल्ट के अकॉर्डिंग, जो बेल्ट होता है वो। तो देखिए इसमें निकल नहीं पा रहा, इतना छोटा रखेंगे तो ये निकल जाएगा और बेल्ट के लिए हम नीचे के साइड से उसको कट कर लेंगे। तो सबसे पहले अब हमें यहाँ पर इसको थ्री पीस में कट कर लेना है।
तो देखिए यहाँ पर इसकी जो टोटल लेंथ है वो हमें तेरह इंच की रख लेनी है। आप चाहें तो साढ़े तेरह इंच भी रख सकते हैं। ये देखिए इस तरह से हल्का सा शेप दिया हमने बेल्ट के लिए। इसके स्ट्रेट पे हमें यहाँ पर इस तरह से मार्किंग करनी है और इसे कट कर लेना है। तो देखिए इन दोनों पार्ट को कट किया और यहाँ पर हमें हल्का सा शेप और दे देना है और इस वाले पार्ट में भी हल्का सा शेप दिया है हमने। और अब हमें बेल्ट को कट करना है। तो देखिए इस तरीके से रखना है। यहाँ पर हम स्ट्रेट लाइन को ड्रॉ करेंगे। यहाँ पे साढ़े तीन इंच पे मार्किंग करनी है। इसकी जो लेंथ है वो हमें हमारी वेस्ट और ढाई इंच प्लस करना है। इस तरीके से ढाई इंच पर मार्किंग की यहाँ पर और शेप देते हुए इसे कट कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से बेल्ट भी कट कर लिया है। अब यहाँ पर हमने स्लीव्स के फैब्रिक को फोर फोल्ड किया और यहाँ पर हमें जितना फोल्डिंग के लिए चाहिए उतना ले लेना है। तो हमने यहाँ पर ट्वेंटी थ्री इंच पे मार्क किया था। ये देखिए यहाँ से ये ट्वेंटी थ्री इंच आ रहा है तो ट्वेंटी थ्री इंच पे मार्क करेंगे। जो हमारा आर्मोल था वो था साढ़े नौ इंच। तो अब हमें यहाँ से साढ़े नौ इंच पे मार्किंग करनी है। तो ये देखिए साढ़े नौ इंच है पूरा ये। साढ़े तीन इंच पर स्लीव्स को डाउन करना है। स्लीव्स राउंड है वो है हमारा आठ इंच तो उसका हाफ लेंगे चार इंच और दो इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए और इसको इस तरीके से लाइन को ड्रॉ कर देना है। इसे हम कट करेंगे। तो ये ना थोड़ा सा हार्ड फैब्रिक है बट पहनने पे बहुत ही सुंदर दिखेगा ये। तो देखिए हमने इसको कट कर लिया और अब टू पार्ट्स में हमें फ्रंट के लिए शेप देना है। ये देखिए इस तरह से शेप दे दिया, स्लीव्स कट हो गई है। बैक पार्ट में भी जो है हम डिज़ाइन बनाएंगे। तो नेक की जो विड्थ है वो हमने पौने तीन इंच रखी है और लेंथ में इस तरह से स्ट्रेट में कट कर लेना है। तो यहाँ पर हम इस टाइप का बेल्ट, इस टाइप की जो बैक में डिज़ाइन है वो बनाएंगे। तो हमने इसे भी कट कर लिया। अब हमें जो बचा हुआ फैब्रिक है मेन फैब्रिक उसको रखना है और ये बैक पार्ट को यहाँ पर इस तरीके से रखेंगे। फ्रंट वाले पार्ट को रखना है।
और प्रिंसेस कट वाले पार्ट को भी रख लिया है। अब तीनों पार्ट हमारे यहाँ पर बन गए हैं। बचा है हमारा बेल्ट, तो बेल्ट हम नीचे के साइड से देखते हैं, हम उसे कट करेंगे, बट हमारा बेल्ट भी निकल जाएगा यहाँ पर इजीली। तो आपको इस तरीके से आ, करना है। अगर आपके पास फैब्रिक कम है और अगर आप फुल प्रिंसेस कट बनाते हैं तो आप उसको थ्री पीस में बनाकर भी आप जो ब्लाउज़ को है वो बना सकते हैं। क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना कि हमें फुल पहनने का मन होता है जो कि ब्लाउज़ में नहीं बनता, तो आप इस तरीके से भी आ, थोड़ा सा आप माइंड को लगाकर और इस तरीके से आप कट करके इसको बना सकते हैं। ठीक है, तो ये देखिए हमने फ्रंट पार्ट कट कर लिया, बैक पार्ट को भी कट कर लेना है। और यहाँ पर हमारा इतना फैब्रिक बच भी गया है, इसमें आप डिज़ाइन वगैरह या कुछ डालना चाहें तो आप वो भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पर हमें बेल्ट को कट करना है, तो बेल्ट हम कट करेंगे, देखिए यहाँ से भी हम बेल्ट को कट कर सकते हैं, पर ये थोड़ा सा प्लेन आएगा। अगर आप प्लेन रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं, वरना यहाँ पर देखिए स्लीव्स के साइड से ये फैब्रिक बचा हुआ था, तो यहाँ पे आधे से ज़्यादा बेल्ट तो हमारा उसी में निकल रहा है। और यहाँ पर इसमें थोड़ा सा जॉइंट आएगा, तो जॉइंट वो एम्ब्रॉयडरी है तो इतना दिखेगा नहीं कि इसमें जॉइंट लगा है, तो हमें यहीं पर इसे यहीं से इसको कट कर लेना है। तो देखिए जो इसकी एक्स्ट्रा जो बॉर्डर है ज़्यादा वाली, उसको हमने कट कर लिया है इसमें अटैच करने के लिए। तो यहाँ से हम इसको स्ट्रेट करेंगे और इस तरीके से इसको कट कर लिया। तो बेल्ट की भी जो हमारी फैब्रिक था वो भी निकल गया और कुछ फैब्रिक हमारा बच भी गया है। तो इसी के साथ हमारी जो कटिंग है वो कंप्लीट हो गई है। तो अगर वीडियो आपको पसंद आए आई होगी तो आप लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you thank you.